हेलो गाइस, सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। हम लोग टेस्ट, ये जो STATIC GK का जो हम ये सीरीज़ कर रहे हैं, ये हमारा टेस्ट नंबर सेवन है, ठीक है। आई होप आप लोग सभी इस टेस्ट को प्रॉपर तरीके से फॉलो करते होंगे। सबसे पहले जो लोग इस वीडियो को डायरेक्टली पहली बार देख रहे हैं, वो एक बार पहले इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका टेस्ट भी अवेलेबल है, तो पहले आप लोग टेस्ट के लिंक पर क्लिक करके आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए, टेस्ट को अटेम्प्ट कीजिए, उसके बाद वापस आइए इस वीडियो पर, इस वीडियो के आंसर्स को डिस्कस करेंगे हम लोग, वो आप लोग देखिएगा, ठीक है। इस आगे बढ़ने से पहले एक बार वीडियो को Like, Share और subscribe कर दीजिए, तथा अपने फ्रेंड, अगर आपको इस सब का बेनिफिट अच्छा लग रहा है आपको वीडियो, तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर ज़रूर कीजिए, ठीक है, ताकि और लोगों को भी इसका फ़ायदा हो सके। आप लोग टेलीग्राम पे हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं SHIKSHA SADAN के, उसमें एच स्पेलिंग जो है ना वो मिसिंग है, वहाँ पे एच नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। फेसबुक पे SHIKSHA SADAN 2012 से भी आप लोग हमें सर्च आउट कर सकते हो, वहाँ पे भी आपको चीज़ें या अपडेट्स जो है वो मिलते रहेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट उसकी तरफ। तो हम लोगों का जो पहला क्वेश्चन है गाइज वो यही है कि किस युद्ध के जीतने के पश्चात शेरशाह सूरी ने दिल्ली में अफगान सत्ता की स्थापना की थी। तो देखो शेरशाह सूरी ने जो है वो आ, <clears throat> बाबर का जो बेटा था हुमायूं, उसको चौसे के युद्ध में हराया था। चौसे के युद्ध में हराने के बाद जो है उसने दिल्ली में अफगान सल्तनत की या अफगान सत्ता की जो है वो स्थापना की थी, ठीक है, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका आंसर जो है वो ए हो जाएगा। सार्क मानव संसाधन विकास केंद्र कहाँ पे है, ठीक है ना। सार्क मानव संसाधन विकास केंद्र यानी कि पहली बात तो सार्क जो लिखा हुआ है आपका है ना, इसमें इसके बारे में आपको पता होना चाहिए ये क्या है। दो तीन बातें जो आपको पता होनी चाहिए इसके बारे में आप लोग खुद ही सर्च करना है। ये क्या है, ये कौन सी संस्था है, ठीक है ना, ये इसमें कौन कौन से देश शामिल हैं, ठीक है, ये किस किस लिए काम करती है, इसके संस्थापक किस देश ने इसकी स्थापना की थी या संस्थापक राज्यों में इसकी, इसकी कौन सबसे आगे है, ठीक है। स्थापना वर्ष भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो सार्क मानव संसाधन विकास केंद्र जो है इसका जो मुख्यालय है वो इस्लामाबाद में है गाइस, ठीक है ना। सार्क देशों का भी पेंडेमिक के चलते जो ना अभी रिसेंट कुछ ईयर्स में जो है वो एक मानव संसाधन ह्यूमन रिसोर्सेज भी इस्टेब्लिश किया, एक बैंक भी इस्टेब्लिश किया गया इसका, एक बैंक भी इस्टेब्लिश किया है जिसका मुख्यालय चाइना में है।
आगे बढ़ते हैं, थर्ड नंबर क्वेश्चन का इसमें मिसिंग है, मैं थर्ड नंबर क्वेश्चन लिख देता हूँ। वैसे आप लोग को, को पीडीएफ में वैसे मिल गया होगा। राज्य स्तर पर वैट किसने स्थापना की थी, है ना। वैट जो होता है गाइज, वैट एक तरह का टैक्स होता है, ठीक है। इसकी स्थापना पूरे विश्व में जो है वो सबसे पहले किसने जो है वो लागू किया था, तो सबसे पहले ध्यान रखना आप लोग। वैसे क्वेश्चन तो ये है कि राज्य में वैट जो है ना किस प्रकार लागू है, क्या चीज़ है, कौन सा टैक्स है, बेसिकली इनकम टैक्स है, ठीक है, यानी कि आयकर है, या फिर आपका बिक्री कर यानी कि सेल्स टैक्स है, ठीक है, या फिर आपका निगम कर यानी कि म्युनिसिपल टैक्स है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर याद रखना हमेशा, आयकर जो है, वैट जो है वो वस्तुओं पर लगाया जाता है, तो ये एक प्रकार का सेल्स टैक्स होता है, ध्यान रखना, ठीक है। एक प्रकार का वस्तु कर होता है और ये एक प्रकार का इनडायरेक्ट टैक्स भी हो जाता है, क्योंकि इनडायरेक्ट टैक्स वही होता है जिसमें हम जिन वस्तुओं पर हम देते हैं और उसको आगे जो कोई और दे रहा होता है, ठीक है, उसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं, अप्रत्यक्ष कर को हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा फोर्थ, भाई वैट को लगाने वाला जो पहला देश बना, इसकी चर्चा भी मैं कर रहा था, तो वैट को लागू करने वाला जो सबसे पहला देश बना गया वो फ्रांस बना है। फ्रांस ने सबसे पहले जो है वो वैट को लागू किया था। Delhi में इंडिया में जाता मुझे याद है हरियाणा से, हरियाणा सबसे पहले लागू करता है, कोई भी नई स्कीम आता है, और सबसे पहले वैट जो है वो यूपी में लागू हुआ था, इंडिया के अंदर की बात कर रहे हैं। सबसे पहले हरियाणा में लागू हुआ और सबसे लास्ट में यूपी में लागू हुआ था ये। अब वैट की जगह पर अब नया जो आ गया वो जीएसटी आ गया, ध्यान रखना आप लोग, ठीक है, goods and services tax. Jwala Gutta किस खेल से संबंधित है? ज्वाला गुट्टा है, वैसे तो यहाँ पे गट्टा लिखा हुआ है, ठीक है। ज्वाला गुट्टा जो संबंधित है वो बैडमिंटन से संबंधित है, ठीक है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो बी हो जाएगा। Man of blood and iron, ठीक है ना, man of blood and iron जो है उसके जो लेखक हैं या उसको किसको कहा जाता है, तो बिस्मार्क को कहा जाता है, ठीक है ना, ऑटो वॉन बिस्मार्क को कहा जाता है man of blood and iron, ठीक है। क्षमावाणी किस धर्म का त्यौहार है? तो याद रखना आपको, क्षमावाणी जो है वो जैन धर्म का त्यौहार है। इसमें एक और क्वेश्चन हम लोगों ने मिसिंग मिस कर दिया मैंने, आगे से मैं ध्यान रखूंगा कि मिस ना हो, मैं वैसे लिखवा देता हूँ आपको। क्वेश्चन नंबर है आपका ये एट, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है कि रीढ़ में कितनी हड्डियाँ पाई जाती हैं, ठीक है, रीढ़ में कितनी हड्डियाँ पाई जाती हैं। तो ये नाइन्थ क्वेश्चन है, तो आपका एट्थ नंबर क्वेश्चन जो आंसर है इसका, रीढ़ जो हमारा होता है ना, रीढ़ की हड्डियों की संख्या जो होती है रीढ़ में, वो बेसिकली होती है थर्टी थ्री, ठीक है ना, ध्यान रखना आप लोग। मनुष्य के शरीर में टोटल 206 हड्डियाँ होती हैं। बच्चों में ये संख्या थोड़ी सी ज़्यादा होती है, 300 के आसपास भी कहते हैं। अलग अलग बुक्स में अलग अलग है, आपको ज़्यादा उस पर वो सोचने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो बच्चों में ये 300 पाई जाती हैं तकरीबन तकरीबन, ठीक है। मांसपेशियाँ हमारे अंदर 600 के आसपास पाई जाती हैं, ठीक है। इस प्रकार से ये चलता रहता है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। इसमें और इंटरेस्टिंग बात है कि जो हमारा कपाल होता है गाइस, जो हमारा सर होता है ना, उस सर में आठ, आठ, आठ फ्लैटेड कोन होती हैं, ठीक है ना। टोटल चेहरे में ना धड़ से ऊपर जो है टोटल 11 हड्डियों के आसपास ऐसा होता है, जिसमें से सबसे छोटी हड्डी जो है वो कान की स्टेपी होती है, जो कान के अंदर होती है। कान जो हमारे होते हैं गाइज वो उपास्थि से यानी कि कार्टिलेज के बने होते हैं, ठीक है। दो प्रकार की चीज़ होती है ना, एक तो अस्थि होता है जिसको हम लोग हड्डी कहते हैं, जो कि ठोस होता है क्योंकि हड्डी ठोस होती है, और एक उपास्थि होता है जो कि अलग चीज़ होती है, वो सॉफ्ट होती है। अगला जो क्वेश्चन है गाइज हमारा वो ये है नाइन्थ, पौधों में जो नमक युक्त मिट्टी में उगते हैं उनको क्या कहलाते हैं? तो वो पौधे जो नमकीन मिट्टी में उगते हैं या नमक मिट्टी में उगते हैं उसको हेलोफाइट्स कहा जाता है, ठीक है ना। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो बी हो जाएगा। फिर दसवां क्वेश्चन मिसिंग है, ग्यारहवां क्वेश्चन भी मिसिंग है। दसवां ग्यारहवां मैं दोनों ही लिख देता हूँ एक बार, ठीक है। दसवां ग्यारहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, दसवां लीवर के अध्ययन को क्या कहते हैं गाइस, ठीक है ना। दसवां जो क्वेश्चन है गाइस वो इंटरेस्टिंग है, लीवर के अध्ययन को, लीवर का अध्ययन जो है वो क्या कहलाता है? तो ध्यान रखना आप लोग कि लीवर के अध्ययन को गाइस हमेशा हेपेटोलॉजी कहा जाता है, हेपेटोलॉजी कहा जाता है, ठीक है ना। ऑप जो आपने टेस्ट डाउनलोड किया होगा उसमें सी ऑप्शन होगा, ठीक है। और लीवर जो होता है वो एक प्रकार का ऐसा अंग है जो कि खुद को जल्दी ही दोबारा से रिकवर कर लेता है, यानी कि बना लेता है। हालांकि शराब पड़ने, शराब की अत्यधिक मात्रा पीने से जो है वो सबसे जो शरीर का अंग जो ख़राब होता है वो लीवर ही है, ठीक है। आगे अगर हम बात करें इस ग्यारहवां क्वेश्चन, विश्व बैंक का पहला महानिदेशक कौन था? देखो वर्ल्ड बैंक जब बना गाइस तो इसका जो सबसे पहला जो व्यक्ति था ना वो थे सदर, सदर पीटर लैंड, ठीक है ना। वर्ल्ड बैंक जो बना उसके जो फर्स्ट महानिदेशक कह लो या चेयरमैन कह लो वो थे पीटर, पीटर आ, सदर पीटर एक्चुअली, ठीक है ना, सदर पीटर, ठीक है ना, सदर पीटर, ठीक है। अगला बारहवां क्वेश्चन आ गया हमारा, होलकर ने किस वर्ष अंग्रेजी में मंदसौर की संधि की थी? भाई होलकर ने सबसे पहले जो है मंदसौर की संधि जो की थी वो 1818 में की थी, ठीक है।
किस प्रकाशीय यंत्र द्वारा मेघों की दशा और गति को मापा जाता है? तेरहवें का सी, ठीक है। मेघों की गति को नापने के लिए होता है, वैसे अलग अलग चीज़ों को मापने के लिए अलग अलग चीज़ों का प्रयोग किया जाता है, ये आप लोगों ने देखा होगा, ठीक है ना। फोर्टीन का इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज़ कहाँ स्थित है? भाई इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्री जो है गाइज वो बेंगलुरु में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट, राष्ट्रीय मानवाधिकार का जो गठन हुआ था गाइज वो 1993 में किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट हमारा उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र को बढ़ाने और घटाने का अधिकार किसको प्राप्त है? भाई उच्च न्यायालय के जो अधिकार क्षेत्र है उसको बढ़ाने का जो अधिकार, जो पावर जो प्राप्त होती है वो संसद को है। संसद की उसकी क्षेत्राधिकार को, हर एक न्यायालय का अपना क्षेत्राधिकार होता है, उसके क्षेत्राधिकार को संसद जो है वो बढ़ा सकती है या घटा भी सकती है। बीमा क्षेत्र में विनिमय कौन करता है, विनिमयन कौन करता है? तो ध्यान रखना बीमा क्षेत्र में आईआरडीए करता है गाइस। देखो हर एक अपने अपने उसका अपना अपना है। जैसे कि मैं अगर कहूँ आपसे कि ये जितने भी मोबाइल से रिलेटेड कंपनीज होती हैं उनको, उनको जो है वो ट्राई रेगुलर ट्राई करता है ऑपरेट। भाई जितने भी सेक्टर बनाए गए, मोबाइल हो, इंश्योरेंस हो, कुछ और हो <clears throat> या बैंक हो, तो इन सब में ना एक सब इन सबको इन सब के बीच में अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो उसको निपटाने के लिए एक हमने संस्था भी बनाई हुई है। जैसे कि ट्राई में जो सबसे बड़ी मोबाइल सेक्टर में जो सबसे बड़ी संस्था वो ट्राई है, जो कि सरकारी संस्था है। इसका मतलब है telecom regulatory authority of India, ठीक है ना। उसी प्रकार से गाइस इंश्योरेंस में अगर किसी का फ्रॉड होता है या कंपनियां फ्रॉड करती हैं तो उसके लिए आईआरडीए बना हुआ है, इंश्योरेंस रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी, ठीक है। बैंक्स में अगर कोई फ्रॉड होता है तो उसको नियमन कानून के लिए आरबीआई को बनाया गया। तो इसका आंसर फिलहाल सी आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। श्वेत कोयला किसे कहा जाता है? बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और बार बार पूछा भी जाता है। जल विद्युत को गाइस, ठीक है, याद रखना आप लोग, जल विद्युत को श्वेत कोयला कहा जाता है। दिल्ली हाई कोर्ट की पहला मुख्य न्यायाधीश गाइस ध्यान रखना आप लोग, सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया आज तक कोई महिला नहीं बनी है, ध्यान रखना आप लोग, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट की कोई भी जो है वो महिला अभी तक नहीं बनी है। जज बन चुकी हैं, Fatima Bibi was the first supreme court जज, लेकिन मैं चीफ जस्टिस की बात कर रहा हूँ, चीफ जस्टिस जो हेड होता है उसमें महिला को अभी तक तो कोई पद नहीं मिला। इसी प्रकार से महाराष्ट्र एक ऐसा राज्य है जहाँ पे अभी तक तो कोई महिला मुख्यमंत्री नहीं बनी है। उन्नीसवें का आंसर अगर हम देखेंगे तो इसका आंसर सी हो जाएगा, गोरेला रोहिणी जो है वो दिल्ली हाई कोर्ट की पहले मुख्य न्यायाधीश है। कथा सरित सागर के रचयिता जो है वो कौन है? तो इसका आंसर सोमदेव हो जाएगा, ठीक है, डी आंसर हो जाएगा। पर्यावरण के अध्ययन को क्या कहा जाता है? पर्यावरण के अध्ययन को इकोलॉजी कहा जाता है गाइस, ध्यान रखना आप लोग। इकोलॉजी में हम लोग क्या अध्ययन करते हैं? इसमें हम लोग मनुष्य और पर्यावरण दोनों के नेचर को जो है अध्ययन करते हैं। ठीक है, पैन नंबर देने की स्तुति किस समिति ने की थी? भाई पैन कार्ड जो होता है आज जो आज की डेट में हम यूज़ कर रहे थे उसको सबसे पहले किसने सजेस्ट किया था? ठीक है, तो इसमें देखो कई सारी समितियां हैं। रघुराजन समिति जो वो बैंक से जुड़ी हुई है, बलवंत राय समिति जो वो पंचायती राज से जुड़ी हुई है, गुलजारी लाल नंदा का मुझे आइडिया नहीं है क्या है, तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो ये हो जाएगा महावीर त्यागी समिति। आसियान, आसी, एशियान दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? ध्यान रखना इस संस्था के बारे में भी आप लोग सर्च करना, एशियान क्या होता है, कब मनाया जाता है, कब स्टैब्लिश किया गया था, क्या काम करता है ये, कि कौन कौन से देश इसमें शामिल हैं। ठीक है, तो आसियान दिवस जो मनाया जाता है इसकी स्टैब्लिशमेंट पे ही मनाया जाता है ये, ठीक है, जो कि 8 अगस्त है। ओजोन का रासायनिक सूत्र क्या है? बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बिना देखे भी आपको पता होना चाहिए। और O2 का मतलब ऑक्सीजन का होता है और O3 जो होता है वो ओजोन का होता है, ठीक है ना। ओजोन गैस की जो ओजोन लेयर जो हमारी पृथ्वी है उसके चारों ओर जो है वो ओजोन गैस है, उसकी क्षति जो है वो सी एफ सी गैस से होती है, जो कि फ्रिज, एसी या रेफ्रिजरेटर इत्यादि से निकलती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आपका ये 24 था। 25 क्वेश्चन नंबर गाइस मैं वैसे ही बता देता हूँ आपको, ये लास्ट क्वेश्चन जो शायद मिसिंग है। सल्तनत काल में सदका क्या था? भाई सल्तनत काल में अगर आप जाने जाओगे तो अलग-अलग प्रकार के जो है ना वो कर लगाए जाते थे। तो सदका जो था, सदका जो था एक प्रकार का धार्मिक कर था। ठीक है, आगे बढ़े 26 देखते हैं एक बार, 26 भी मिसिंग कर रखा है, चलो कोई बात नहीं, 26 भी मैं आपको बता देता हूँ। 26 में सन्यासी विद्रोह कब हुआ, कहाँ हुआ था? गाइस हमारे देश में जो सबसे पहला विद्रोह है वो सन्यासी विद्रोह ही है, जो कि तकरीबन 1700 के कुछ आसपास ऐसे, 1730 के आसपास कुछ ऐसे हुआ था, एग्जैक्ट नहीं पता, लेकिन ये 17वीं शताब्दी में के आसपास ही हो गया था। ठीक है, तो इसका जो आंसर होगा सन्यासी विद्रोह कब हुआ था, तो कहाँ हुआ था, तो गाइस इसका आंसर जो है वो बंगाल होगा इसका आंसर। ठीक है, बड़े विद्रोह की बात करें तो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जो है वो सबसे बड़ा है। ठीक है ना, इसके बाद काफ़ी कुछ चेंजेस जो है वो किए गए थे। अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम अध्यक्ष जो कौन है? तो भाई अखिल भारतीय किसान सभा जब बनी, ठीक है, तो इसके जो अध्यक्ष बने पहले वो स्वामी सहजानंद हैं थे। कोचीन का जुड़वा नगर कौन सा है? भाई कोचीन का जो जुड़वा नगर है गाइस वो एर्नाकुलम है। आगे यूरोपीय संसद का प्रथम संसदीय चुनाव कब हुआ था? भाई यूरोप में जब संसद बनी थी, ठीक है ना, यूरोपीय संसद जब तैयार हुई थी तो उसका जो पहला चुनाव हुआ था डेमोक्रेसी वाला वो 1979 में हुआ था। सार्क कृषि केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? सार्क कृषि केंद्र जो है वो ढाका में स्थापित किया गया है। सार्क मैंने बताया ना आपको, वही देश होते हैं, ठीक है ना।
तो एक बात ध्यान रखना, मैं बार बार कह रहा हूँ, इसके संस्थापक, इसके फाउंडिंग मेंबर्स के बारे में आप जरूर पढ़ना और ये देखना कि ये कहाँ से आ रहे हैं, क्योंकि क्वेश्चन इसका पूछा गया है। ये तब बना था जब राजीव गांधी जो थे वो देश के प्रधानमंत्री थे, तो इसका ऑप्शन में राजीव गांधी मिलता है, लेकिन राजीव गांधी इसका आंसर नहीं है। चौक जो होता है गाइस, जिसे हम लिखते हैं ब्लैक बोर्ड के ऊपर लिखते थे स्कूल वगैरह में, उसका रासायनिक सेल नाम क्या है? तो उसका रासायनिक नाम है गाइस कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है। तेहर ताली किस राज्य का प्रमुख लोक नृत्य है? ठीक है ना, जल्दी इस पर भी लाऊंगा मैं वीडियो, फिलहाल इसका आंसर जो है वो बी हो जाएगा, ठीक है। तेहर ताली जो है वो राजस्थान का लोक नृत्य है। विक्स विश्व साक्षरता दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो विश्व साक्षरता दिवस जो है वो थर्टी थ्री है ये, है ना, आठ सितंबर को मनाया जाता है। इंस्टीट्यूट ऑफ लाइफ साइंस, ठीक है ना, बायोलॉजी जो होती है उसी की एक ब्रांच है लाइफ साइंस, ठीक है ना, तो इंस्टीट्यूट ऑफ लाइफ साइंस जो है वो भुवनेश्वर में स्थित है। Thirty five, sentinel stainless steel, sorry stainless steel steel के जो आविष्कारक हैं वो कौन है? तो उसका आंसर है हैरी ब्रॉसले, ठीक है ना, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चांद बीबी का विवाह जो है वो किससे हुआ था? तो ऑप्शन के थ्रू भी आप छाट सकते हो, इसका आंसर अल्तुनिया नहीं है क्योंकि अल्तुनिया का विवाह जो था वो रजिया सुल्ताना से हुआ था, ठीक है, इसका आंसर आदिल शाह है। बौद्ध स्थल तांबे मठ कहाँ स्थित है? तांबो मठ कहाँ पे स्थित है? ये एक तरह का बौद्ध जहाँ पे रहते थे लास्ट में उनकी डेड बॉडी के अवशेषों को रखा जाता था, उसको मठ कहा जाता था, ठीक है ना। अब मठ is a place where monks are lived, है ना, जहाँ पे मॉन्क्स रहते हैं, भिक्षु रहते हैं, तो ये जो है वो अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। गाइस, डाक टिकट संग्रह का शौक क्या कहलाता है? भाई जो डाक के टिकट इकट्ठे कर रहा होता है उसको फिलेटलिस्ट कहते हैं, ठीक है ना। न्यूमिनिस्टिक जो सिक्कों का संग्रह कहते हैं इस प्रकार से। कौन सा ग्रह हरे प्रकाश को उत्सर्जित करता है? देखो इसका सबसे अच्छा जो आंसर हो वो गाइस वो ये बी हो जाएगा, ठीक है ना। बी जो है वो हरे ग्रह हरे कलर को जो है ना वो रिफ्लेक्ट करता है दूसरे, जैसे पृथ्वी जो है ब्लू कलर को देखता है, नेपच्यून जो है वो, नेपच्यून तो आपका खैर वो दिख रहा है। हवाई द्वीप समूह किस महासागर में स्थित है? तो हवाई द्वीप समूह जो है गाइस वो प्रशांत महासागर में स्थित है। दुनिया का सबसे बड़ा गहरा जो गर्त है मौरियाना ट्रेंच जो है वो प्रशांत महासागर में ही है, फिलीपींस के पास। सबसे बिजी की अगर बात करें तो अंटार्कटिक है, ठीक है। तो गाइस ये हमारा था पूरा का पूरा वो। एक बार फिर से रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स के साथ जो है इसको एक बार शेयर ज़रूर करो आप लोग, ठीक है। इस वीडियो को लाइक ज़रूर करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, ठीक है। और हमारा जो फेसबुक का पेज है आप लोग वहाँ पे हमें सर्च कर सकते हो, कोई भी न्यूज़ इन्फॉर्मेशन जो है वहाँ से मिल सकती है। और जो हमारा टेलीग्राम को चल रहा है तो मैंने इसमें एस हटा दिया, एच हटा दिया है, तो आप इसको सर्च कर सकते हो। इसमें तकरीबन सत्तर के आसपास मेंबर्स हैं, ठीक है। अगर आपको नोट्स वगैरह चाहिए तो वो इसमें मिल जाएगा। तो अगला जो टेस्ट होगा हमारा वो टेस्ट नंबर सेवेंटी होगा, जो हम लोग अगले सॉरी टेस्ट नंबर सेवेंटी कर रहा हूँ, I am sorry, test number seventy नहीं, टेस्ट नंबर एट होगा एक्चुअली, ठीक है। टेस्ट नंबर एट होगा जो हम डिस्कस करेंगे। प्रॉपर आप लोग देखते रहिए और इसके नोट्स जो है वो बनाते रहिए, ठीक है। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं हम लोग अपनी अगली वीडियो में। Thank you so much for watching this video.